हेलो बच्चों, आज हम अपनी पाठ्य पुस्तक रिमझिम से क्लास फर्स्ट का पाठ बीस पढ़ेंगे, भगदड़। बच्चों, ये एक कविता है, इसमें एक बुढ़िया के बारे में बताया गया है कि बुढ़िया को परेशान करने कौन-कौन से जानवर आए थे और बुढ़िया क्यों परेशान हो गई थी। तो चलो सबसे पहले हम कविता पढ़ते हैं। बुढ़िया चला रही थी चक्की, पूरे साठ वर्ष की पक्की, दोने में थी रखी मिठाई, उस पर उड़कर मक्खी आई। बुढ़िया बांस उठाकर दौड़ी, बिल्ली खाने लगी पकौड़ी। झपटी बुढ़िया घर के अंदर, कुत्ता भागा रोटी लेकर। बुढ़िया तब फिर निकली बाहर, बकरा घुसा तुरंत ही भीतर। बुढ़िया चली गिर गया मटका, तब तक वह बकरा भी सटका। बुढ़िया बैठ गई तब थक कर, सौंप दिया बिल्ली को ही घर। अब देखो इसमें हमें बुढ़िया के बारे में बताया गया है ना, तो चलो सबसे पहले हम कविता का अर्थ समझ लेते हैं। बुढ़िया चला रही थी चक्की, पूरे साठ वर्ष की पक्की। एक बुढ़िया थी जो कि चक्की चला रही थी और वो कितने साल की थी? पूरे साठ साल की थी। दोने में थी रखी मिठाई, उस पर उड़कर मक्खी आई। तो जो बुढ़िया थी उसने एक दोने में मिठाई रखी हुई थी। बच्चों दोने, दोना क्या होता है? एक कागज़ की कटोरी, उसे हम दोना कहते हैं। तो बुढ़िया ने कागज़ की कटोरी में मिठाई रखी हुई थी और उस मिठाई पर उड़कर क्या आई? मक्खी आई। बुढ़िया बांस उठाकर दौड़ी, बिल्ली खाने लगी पकौड़ी। जैसे ही बुढ़िया बांस उठाकर उस मक्खी को मारने के लिए दौड़ी, तब तक बिल्ली फटाफट से पकौड़े खाने लग गई। झपटी बुढ़िया घर के अंदर, कुत्ता भागा रोटी लेकर। जैसी बुढ़िया घर के अंदर घुसी तब तक कुत्ता रोटी लेकर भाग गया। बुढ़िया तब फिर निकली बाहर, बकरा घुसा तुरंत ही भीतर। फिर जो बुढ़िया थी वो कुत्ते को मारने के लिए घर से बाहर निकली। जैसे ही बाहर निकली तब तक बकरे ने क्या देखा कि बुढ़िया घर से बाहर आ गई है, बकरा तुरंत घर के अंदर घुस गया। बुढ़िया चली गिर गया मटका। फिर जब तक बुढ़िया घर के अंदर घुसी तब तक क्या हुआ, मटका गिर गया। तब तक वह बकरा भी सटका और जैसे ही मटका गिरा तो वो बकरा भी फटाफट से घर से बाहर भाग गया। बुढ़िया बैठ गई तब थक कर। और फिर जैसे ही बुढ़िया ने, अब देखो बुढ़िया ने पहले मक्खी भगाई, फिर आ, बिल्ली भगाई, कुत्ता भगाया, है ना, कितनी चीज़ें भगाई बुढ़िया ने। फिर बुढ़िया थक गई थी, इतने जानवरों को उसने भगाया तो वो थक गई थी। सौंप दिया बिल्ली को ही घर। और आखिरी में उस बुढ़िया ने क्या किया, बिल्ली को घर सौंप दिया। कौन कौन आया बुढ़िया को परेशान करने, कौन कौन आया, चित्र बनाओ। अब सबसे पहले कौन आई थी बुढ़िया को परेशान करने के लिए, मक्खी आई थी ना, तो आपने मक्खी का चित्र बनाना है। फिर बिल्ली आई थी, आपने बिल्ली का चित्र बनाना है। फिर तीसरे नंबर पर कुत्ता आया था, आपने कुत्ते का चित्र बनाना है। फिर आखिरी में कौन आया था? बकरा आया था। फिर आपने बकरे का चित्र बनाना है। कौन किसके साथ मिलाओ, अब आपको यहाँ पर मिलाना है। यहाँ पे देखो बुढ़िया है, मक्खी, बिल्ली, कुत्ता। दूसरी जगह लिखा हुआ है पकौड़ी, रोटी, चक्की, मिठाई। अब बुढ़िया क्या कर रही थी? बुढ़िया चला रही थी चक्की, तो हमने चक्की पर मिलाना है इसको, ये हमने चक्की पर मिलाया। फिर है मक्खी, दोने में थी रखी मिठाई, उस पर उड़ उड़कर मक्खी आई, है ना। मक्खी कहाँ आई थी? मक्खी मिठाई पर आई थी। फिर है बिल्ली खाने लगी, क्या खाने लगी थी बिल्ली? पकौड़ी। बिल्ली खाने लगी पकौड़ी। कुत्ता भागा, क्या लेकर भागा था कुत्ता? रोटी लेकर। कुत्ता भागा रोटी लेकर, ये हमने मिला दिया। अब हम आते हैं कविता में, किसके बाद कौन आया? सबसे पहले कौन आया था? सबसे पहले मक्खी आई थी, तो हम यहाँ पे लिखते हैं मक्खी। सबसे पहले कविता में मक्खी आई थी। फिर मक्खी के बाद कौन आया था? उसके बाद बिल्ली आई थी, हम यहाँ पे लिखते हैं बिल्ली। फिर बिल्ली के बाद कुत्ता आया था, हम लिखते हैं कुत्ता। और फिर आखिरी में कौन आया था? अंत में कुत्ते के बाद बकरा आया था, हम लिखते हैं बकरा। ठीक है, अब है बच्चों से पूछे इस कविता का नाम भगदड़ क्यों रखा होगा। अब आप बताइए, ये जो कविता थी इस कविता का नाम भगदड़ क्यों रखा गया है? क्योंकि जितने भी जानवर थे सब दौड़ भागकर बुढ़िया को परेशान कर रहे थे ना, इसीलिए तो कविता का नाम भगदड़ रखा। ठीक है, तो बच्चों आज का पाठ हमारा यहीं पे ख़त्म होता है। पाठ का नाम था भगदड़। Thank you.